नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। आज हम Royal Bengal Arms gun store में है कोलकाता में, और आज हम विंचेस्टर का एक बहुत ही मशहूर बोल्ट एक्शन rifle के बारे में सीखेंगे। ये model 70 30 और 6 में चेम्बर्ड है और सीरियल नंबर के हिसाब से ये अराउंड 1965 में बनाया गया था। ज़रा सोचिए, इतना पुराना एक rifle इतना अच्छा कंडीशन में आपको कहीं और शायद कहीं पर भी नहीं मिलेगा। अगर आप इंटरेस्टेड है इस rifle में तो shop owner mister Mohammad Faizal से बात कीजिएगा ज़रूर। जो स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करने से पहले थोड़ा इसका क्लोजअप देख लेते हैं और हिस्ट्री के बारे में सीख लेते हैं। डिज़ाइन फिलोसफी की बात करें तो इस rifle को इसका प्रीडिसेसर मॉडल 54 के ऊपर ये बेस्ड है, जो खुद माउजर 98 के ऊपर बेस्ड है। इस rifle का प्रोडक्शन 1936 में शुरू हुआ था Connecticut New Haven district USA में। इस rifle का प्रोडक्शन करंटली 2006 के बाद पोर्चुगल में होता है एफ एन हर्स्टल कंपनी के अंडर। ये rifle इतना पॉपुलर था, इसको राइफलमैन्स rifle कहा जाता था, क्योंकि सिविलियंस, हंटर्स और मिलिट्री सभी कैटेगरी के लोग इस rifle को बहुत एक्सटेंसिवली यूज़ करते थे। इस rifle को 1999 शूटिंग टाइम्स मैगजीन ने टाइटल दिया as bolt action rifle of the century, क्योंकि 1991 तक ऑलरेडी 25 लाख से भी ज़्यादा rifle सोल्ड हो चुके थे। 1991 से प्रेजेंट तक और कितने लाख सोल्ड हो चुके हैं आप समझ ही सकते हैं। इसका जो रियर साइड है वो एडजस्टेबल आयरन साइट्स है, जिसको लीफ साइट्स भी कहा जाता है, और उसका फ्रंट साइड्स जो है वो फिक्स्ड आयरन साइट्स है। 1942 में यूनाइटेड स्टेट्स मरीन कोर ने इस rifle को अडॉप्ट भी किया था for training and also for combat. US snipers ने इस rifle को पैसिफिक कैंपेन में यूज़ किया था, और यहाँ तक एक बहुत ही मशहूर स्नाइपर Carlos Hathcock इसी rifle से एक बहुत ही फेमस शॉट लगा था, जहाँ पे उसने एक जापानीज स्नाइपर को टेक आउट किया था इस Winchester Model 70 30 और 6 का बुलेट के साथ, जहाँ पे 30 और 6 बुलेट जापानीज स्नाइपर का rifle स्कोप पियर्स करके उसके आंख में लगा था। बोल्ट एक्शन मैकेनिज्म की बात करें तो आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ ऑपरेशन है, ये बहुत ही वेल लुब्रिकेटेड है और वेल मेंटेन्ड है, कोई भी रस्टिंग कहाँ कहीं पर भी नहीं है। वो टॉप एरिया में आप स्क्रूज खोल के वहाँ पे स्कोप लगा सकते हैं। इस rifle का वज़न है 3.2 किलोग्राम, इसका बैरल लेंथ है 22 इंच। वहाँ पे दो जो लूप्स दिया गया है वहाँ पे आप एक rifle स्लिंग लगा सकते हैं to rest over your shoulder, carry over your shoulder. पीछे का एरिया में वो जो ब्लैक पार्ट है वो रबर बट पैड है जो रिकॉइल रिड्यूस करता है वाइल शूटिंग। वो जो एरिया है वो चीक रेस्ट है to improve comfort while shooting, और चेकरिंग भी काफ़ी अग्रेसिवली दिया गया है। मैं आशा करता हूँ आपको ये rifle बहुत अच्छा लगा। अगर आप इस rifle के बारे में और भी जानना चाहते हैं तो मेरा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अब Royal Bengal Arms gun store में आइए और उनके इंपोर्टेड कलेक्शन ऑफ बंदूकों को ज़रूर देखिएगा। Taurus, Webley, Astra, Colt, Winchester, Remington, सारे इंपोर्टेड बहुत अच्छे क्वालिटी में आपको बंदूक यहाँ पे मिल जाएंगे, और एयर पिस्टल्स और रिवॉल्वर्स भी मिलते हैं बहुत सारे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ Like डालिए, Share कीजिए और मेरे चैनल पर ज़रूर Subscribe कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। देखने के लिए शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।